अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अपने चैनल में सभी को खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, treasure of knowledge fourth edition general science class seventh unit number twelve earth and space के हवाले से आज हमारा पार्ट सिक्स है। आज हम सीखेंगे revolution of earth around sun, seasons and constellation. इस हवाले से MCQs को सीखने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे हमारे साथ MCQs नंबर 169 है। अर्थ not only spin, ज़मीन सिर्फ स्पेस यानी स्पिन नहीं करती, अराउंड इट्स टिल्टेड एक्सिस, इनके जो टिल्टेड एक्सिस होते हैं उसके इर्द गिर्द, बट आल्सो रिवॉल्व्स अराउंड यानी ये रिवॉल्यूशन या गर्दिश करती है सूरज के गर्दिश यानी सूरज के गिर्द भी। Which of the following are caused, इनमें से कौन से पैदा होते हैं by the spinning of earth, जब स्पाइनिंग करता है यानी गर्दिश करता है ज़मीन अराउंड इट्स ओन एक्सिस, अपने ओन एक्सिस पर, तो डे एंड नाइट दिन और रात यहाँ से मतलब पैदा होते हैं। Which of the following are caused, इनमें से कौन सा जो है ये पैदा होता है by the revolution of earth, जब ज़मीन गर्दिश करती है अराउंड the सन यानी सूरज के गिर्द, सूरज के गिर्द जब गर्दिश करती है ज़मीन तो इससे क्या पैदा होता है। तो हमारे साथ इनका जो दुरुस्त ऑप्शन है वो है चेंजेस इन सीजन्स यानी मौसमियाती तब्दीलियाँ, यानी मौसमों में फ़र्क आता है, कभी सर्दी कभी गर्मी, ठीक है। How many poles, कितने पोल्स या कुतुब पाए जाते हैं आर प्रेजेंट पाए जाते हैं ऑन अर्थ ज़मीन पर, ज़मीन पर कितने पोल्स मौजूद है। तो हमारे साथ दुरुस्त ऑप्शन है टू है, ठीक है। एक है हमारे साथ नॉर्थ पोल और एक हमारे साथ है साउथ पोल, ठीक है। MCQs number 173, which of the following is an imaginary line around the middle of a planet, यानी इनमें से कौन सा जो है ये इमेजिनरी या फर्जी लकीर है या फर्जी ख़त है around the middle of a planet यानी प्लेनेट के दरमियान जो मिडल होता है उसके इर्द गिर्द। तो हमारे साथ इनका जो दुरुस्त ऑप्शन है ऑप्शन बी यानी इक्वेटर कहलाता है, ज़मीन का जो इक्वेटर होता है, ठीक है। इसके बाद हमारे साथ है MCQs number 174, equator is half way between, यानी जो इक्वेटर होता है वो हाफ वे होता है यानी दरमियान होता है, ठीक है। मिसाल के तौर पर हमारे साथ ज़मीन का ये स्ट्रक्चर है तो इनका जो दरमियान वाला होता है ये इक्वेटर होता है, तो ये इनका आधा होता है, हाफ होता है, बिटवीन किसके दरमियान होता है। तो हमारे साथ यहाँ पे मुख्तलिफ ऑप्शन है, दुरुस्त ऑप्शन है यानी north pole and south pole के दरमियान होता है।
Equator is the half way between north and south poles. जो नॉर्थ और साउथ पोल्स होते हैं उनका दरमियानी हिस्सा या दरमियानी जो फ़र्जी लकीर है वो कौन सी डिग्री लेटीट्यूड पर होता है? तो हमारे साथ यहाँ पे मुख्तलिफ ऑप्शन आपको दिए गए हैं। तो दुरुस्त ऑप्शन है यानी ज़ीरो डिग्री लेटीट्यूड्स पर होता है। Which of the following is the line around which earth spins? इनमें से कौन सी वो लकीर है या वो ख़त है कि जिसके गिर्द ज़मीन जो है वो स्पाइनिंग करती है? तो दुरुस्त ऑप्शन हमारे साथ इनका जो है वो है ऑप्शन ए एक्सिस है, ठीक है, यानी ये दुरुस्त ऑप्शन है। MCQs नंबर 177, यहाँ पे खाली जगह है, is an angle, ये एक एंगल है between the direction of the north pole and the perpendicular to the orbital planet. यानी ये क्या है? ये एंगल होता है, जाविया होता है, किस चीज़ के दरमियान होता है? Direction of the north pole, जो नॉर्थ पोल होता है उसकी डायरेक्शन के दरमियान और जो परपेंडिकुलर होता है ऑर्बिटल प्लेने, प्लेन का तो उसके दरमियान होता है। तो दुरुस्त ऑप्शन हमारे साथ इसका है ऑप्शन ए, यानी एक्सेस जो एक्सियल टिल्ट है। Axial tilt of the earth is, जो एक्सियल टिल्ट होता है ज़मीन का वो कितनी डिग्री होता है? तो दुरुस्त ऑप्शन हमारे साथ है 23.5 डिग्री होता है। इसके बाद हमारे साथ है MCQs number 179, which of the following of the earth causes the season? इनमें से कौन से जो है ज़मीन का जो सबब बनता है मुख्तलिफ मौसमों का? तो हमारे साथ इनका जो दुरुस्त ऑप्शन है यानी टिल्टेड एक्सिस, ठीक है, दुरुस्त ऑप्शन ये है। इसके बाद हमारे साथ है MCQs number 180, during the orbital motion, यानी जो ऑर्बिटल मोशन होता है ऑफ अर्थ ज़मीन का अराउंड सन, सूरज के गिर्द, यानी सूरज के गिर्द जब, जब ज़मीन दायरवी हरकत करती है तो फिर क्या होता है? When the axis of the earth, जो एक्सिस होते हैं ज़मीन के is toward the सन, वो सम-, सूरज के सामने हो जाए। मिसाल के तौर पर ये सूरज है और ये बिल्कुल ज़मीन, अ, के दरमियान यानी सूरज के दरमियान ज़मीन आ जाए तो फिर क्या होता है? तो वहाँ पे हम गर्मी महसूस करते हैं। और जो ऑर्बिटल मोशन होता है अर्थ का ज़मीन के सूरज के गिर्द ज़मीन का जो ऑर्बिटल मोशन होता है, जब एक्सिस ऑफ the earth ये जब दूर होते हैं सूरज से तो फिर हम सर्दी महसूस करते हैं या उन इलाकों में सर्दी का मौसम पाया जाता है।
During the orbital motion of earth around sun, यानी जो ऑर्बिटल मोशन होता है अर्थ का सूरज के गिर्द, when the axis of the earth, जो एक्सिस ऑफ द अर्थ जो होता है is in between the sun, सूरज के दरमियान होते हैं, देन फिर क्या होता है यह season in there for that part of the earth. तो दुरुस्त ऑप्शन हमारे साथ है यानी आटम और स्प्रिंग का सीजन होता है। In which of the following, इनमें से कौन सा जो है the length of the day is longest, कि जिसमें दिन का दौरानिया ज़्यादातर होता है, एंड नाइट इज़ शॉर्टेस्ट, और नाइट जो होता है वो शॉर्टेस्ट होता है। तो हमारे साथ यहाँ पे मुख्तलिफ ऑप्शन आपको दिए गए हैं, जो दुरुस्त ऑप्शन हमारे साथ है एमसीक्यूज नंबर एक सौ तिरासी का वो है option A. In which of the following the length of the day is shortest, यानी जो दिन का दौरानिया है वो कम होता है या मुख्तसर तरीन होता है, and night is longest, night इनका लॉन्गेस्ट होता है, तो ऑप्शन बी यानी विंटर का जो होता है। In which of the following the length, इनमें से कौन सा जो है कि जिसमें length of the day and night is same, night और डे का जो है वो सेम होता है, तो हमारे साथ इनका जो दुरुस्त ऑप्शन है वो है हमारे साथ यहाँ पे यानी समर सोल्स्टाइस और दूसरा हमारे साथ है स्प्रिंग, समर और स्प्रिंग दोनों का, ठीक है। तो ये दोस्तों हमारा ये आज का जो टॉपिक है यहाँ पे बहुत बी और सी टी के आटम और स्प्रिंग का दो, ये गलत समर का नहीं, आटम और स्प्रिंग का ऑप्शन डी इनका दुरुस्त है, बोथ बी एंड सी। तो दोस्तों उम्मीद है आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो देखने का शुक्रिया।